तो जैने दुस्तो मेरे नाम है अतुल और आप देख रहे हैं अतुल टेक बजार दुस्तो रियल में FAQ एपिसोड 18 रिलीज हो चुका है क्या कुछ खास है इस एपिसोड में क्या कुछ खास questions है रियल में रिगार्डिंग तो इस वीडियो में हम जाने जाते हैं तो वीडियो q1 कार में AUX mode को support करता है तो realme dona का है जी हां करता है realme 1 का करता है मैं use कर चुका हूँ और यहां पे realme u1 भी करता है mostly mobile जो है यह अभी जो आ रहे हैं वो AUX mode को support करते हैं एक कंपणी ने यह भी बोला है कि अगर आपको कुछ Pack होगा तो आप customer service में contact कर सकते हैं और accessories में भी check कर सकते हैं तो यह जो है realme U1 यह AUX mode को support करता है तो यहां पर दोस्तों अगला question पूछा गया है realme 2 pro के recording के realme 2 pro में अभी latest अभी लिटिस्ट आपको colorware 6 का beta version मिला होगा कुछ ही लोगों को मिला मैंने भी apply 2 pro hyper push को support करता है जो अभी beta version colorware 6 का मिला है तो company दो बहुत है जो beta version आपको मिला है उसमें hyper boost enable है वो support करता है realme 2 pro में तो एक बहुत अच्छी बात है और hyper boost का जो support है बहुत अच्छा देखने को मिलता है लेकिन यहां पर mostly जो devices है मैं बोलू तो realme c1 realme c2 और realme 2 में अभी सपोर्ट नहीं आया है maybe in future देखने को मिल जाएगा तहां पर जो अगले question पुछा गया है वो realme 3 pro के recording पुछा गया है तो यहां पर पुछा गया है कि realme 3 pro है वो widevine L1 को support करता है कि नहीं जो कि netflix और amazon prime video देखने के काम आता है तो यहां पर दोस्तों कमपनी ने बोला है कि जी हां realme 3 pro और रेडी support करता है widevine L1 को और यहां पर दोस्तों अगर आपको mobile में अगर यह support नहीं देखने को मिलता है तो आप latest version कि है वो realme 3 pro में available है और mostly जो realme की devices है उसमें color OS 6 के beta version के बाद जो update आएगा उसमें आपको support देखने को मिल जाएगा जो कि अभी देखने को नहीं मिलता है यहां पर अगला question कि इसके regarding भी मैंने एक video बनाया है और यह जो unnecessary चीज़े इसको uninstall करने के लिए बोला गया है यहां पर question बुचा गया है कि क्या हम इसे uninstall कर सकते हैं क्योंकि mostly जो apps हैं play store से download कर लेते हो तो company ने बोला unfortunately यहां पर आप इसे अंस्टॉल नहीं कर सकते हो क्योंकि यह जो है यह जो चीज़े हैं वो जो software के साथ है वो deeply integrated है और यहां पर अगर आप इसे अंस्टॉल करते हो किसी भी apps के गया है Gcam के regarding और यह question बहुत बार पूछा गया और मैंने बहुत बार इसका अंसर भी आपको बता है तो यहां पर पहल एक और बार बार बोलते हैं कि जो Gcam है वहां पर जो without bootloader unlocking के हम क्या Gcam directly install कर सकते हैं Realme की devices में तो यहां पर Realme की devices में आपको support मिलने वारा है Gcam 2 API का उसमें जी हां आप directly Google Cam की जो AP के है डाउनलोड कर सकते हैं without bootloader unlock किये तो यहां पर अभी जो support है Realme 3 3 Pro और C2 में तो मैंने देखा था लेकिन Google Camera जो है मुझे उसके लिए मिला नहीं अच्छा था और यहां पर install आप कर सकते हो Realme 2 Pro में भी बेटा वर्जन आया है तो उसमें भी आप Gcam easily install कर सकते हो without bootloader unlock किये और आने वाले समय में आपको Realme 1 U1 में भी यह support देखने को मिल जाएगा अब यहां पर अगला question पूछा गया है कि विल्बी गेट दा लॉक स्क्रीन मेगजिन फीचर बिद कलर OS 6 तो यहां पर पूछा गया है कि भाई यह कलर OS 6 के साथ लॉक स्क्रीन मेगजिन का feature मिलने वा करना के बता है तो Realme C2 में यह support देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन मेगजिन में भी जो है color OS 6 के beta version के बाद बहुत सारी डिवाजिस में हम यह support जल्द ही देखने को मिल जाएगा अब यहां पर अगले कोशन पुछागे कि जो वाटर मार्क है Realme में हम photos किसते समय जो वाटर मार्क लेते हैं उसे हम remove कैसे करें तो यह बहुत से लोगों को पता होगा जिनको नहीं मालुमें आप यहां देख सकते है सेटिंग पर चले जाएए सिस्टम एप्स पर चले अब यहां पर जो अगले कोशन पुछा गया है वो realme 3 pro के camera recording पुछा गया है तो यहां पर पुछा गया है कि image sensor कौन सा यूज करते है front camera और realme 3 के rear camera के लिए तो यहां पर detail realme ने दे दिये रियर camera और front camera की आप detail दे सकते है और front facing camera आपको AI camera मिलता है 25 megapixel का और भी बहुत सारी detail है अब पढ़ लीजएगा अगला question जो है वो सायथ Philippines country के लिए recording है यहां पुछा गया है कि Philippines only have 8.13 when the update of Philippines तो यह question में जो कुछ ज्यादा समझ में नहीं आ है अगर आपको हिंदी तो समझ में नहीं आती होगी बट यहां पर आप पढ़के भी समझ सकते हो दोस्तों यह थी कुछ information रियल्मी के recording और यह वीडियो अगर आपको पसंद आओगो तो प्लीज समय चनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा क्योंकि वैसी latest news में आपके लिए रियल्मी के लेके आता रहता हूं तब तक के लिए जाएं दोस्तों